Promises भी दो प्रकार के होते हैं। एक जो एक सच्चा प्रॉमिस होता है जहाँ पर आपका इंटेंशन, जैसे आपने कहा मनसा वाचा कर्मणा, पूरी आप शिद्दत से उसको एक्चुअली फुलफिल करना चाहते हो। For example maybe a parent genuinely अपने बच्चे के लिए वो देखभाल करना चाहते हैं, maybe a parent genuinely wants to do it. और दूसरे प्रकार के Promises होते हैं जहाँ पर फॉल्स Promises होते हैं, बस दिखावे के लिए या बोलचाल के लिए, हमारे कल्चर में जैसे है तो हमने बातें बोल दिया करके, मैं ज़रूर आऊँगा। हम किसी फंक्शन में किसी को मिलते हैं और वो बोलते हैं आप हमारे घर आइएगा ज़रूर, हमने जो जिसने बोला उसका भी नहीं, उसने भी जिस बोलचाल में पूछ लिया, और जिसने बोला फिर नहीं नहीं हम तो ज़रूर आएंगे, जब भी हम आपके शहर में आएंगे आप ज़रूर आएंगे, तो वहाँ पर मे बी आपने ये शब्द को बहुत लाइटली बोल दिया, आपका कोई इंटेंशन नहीं था उसको फुलफिल करने के लिए, आपने वहाँ पर एक फॉल्स प्रॉमिस क्रिएट कर लिया। तो रियल प्रॉमिस और फॉल्स प्रॉमिस में जो डिफरेंस है वो ये है कि रियल प्रॉमिस में एक्सपेक्टेशन बोथ जिसने प्रॉमिस किया है और जिसको प्रॉमिस दिया गया है, दोनों के दोनों के अंदर सेम एक्सपेक्टेशन है। तो अगर ये एक्सपेक्टेशन मीट नहीं होता और डिले और होने लगता है, एक्सट्रीम केस जैसे हमने बात किया, confusion, depression, mental mental disorders, या ये बहुत एक्सट्रीम केसेस हैं, या इन जनरल आप खुश नहीं फील करते, समहाउ आप it's like आप अपने आप को फुल तो कर रहे हैं बट कहीं ना कहीं पे वो लीकेज पॉइंट्स, ये एनर्जी लीकेज पॉइंट्स बन जाते हैं, because वो कॉर्ड, वो प्रॉमिस का कॉर्ड थॉट फॉर्म आपके एनर्जी बॉडी से एनर्जी सक करता रहता है। अब दूसरा, जहाँ पर आपका कोई इंटेंशन ही नहीं था उसको फुलफिल करने के लिए, बट दूसरे पर्सन ने जिसको आपने ये प्रॉमिस दिया उसके मन में एक एक्सपेक्टेशन फॉर्म हो गया, तो कॉर्ड में भी आपके एंड से नहीं निकला बट कॉर्ड उनकी तरफ से आपके ऊपर डेफिनेटली आ गया। तो जब तक ये एक्सपेक्टेशन को हम डिसॉल्व नहीं करते या उसको हम नहीं क्लैरिफाई करते, that energy pattern keeps on continuing. तो एक्चुअली Promises जो तोरकॉम कहते हैं, जैसे आपने बोला पैटर्न्स, इवन बच्चे के स्तर पर, यस ये पेरेंटिंग का एक पॉइंट है, बट कभी कभार सत्तर साल तक भी जो अनफुलफिल्ड Promises का जो एनर्जी ड्रेन है, इवन सेवेंटी इयर्स तक भी एनर्जी ड्रेन कंटिन्यूसली फील कर सकते हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, हर प्रॉमिस अपने आप के साथ एक एक सॉर्ट ऑफ एक इलेक्ट्रिकल पैटर्न कैरी करता है। It's like um, अगर मैंने अपने रिलेशनशिप्स में मेरे हस्बैंड के साथ मैंने कुछ Promises किए शादी के टाइम पर और मैंने कुछ कमिटमेंट किया वहाँ पर, तो एक मेरा एक इलेक्ट्रिकल पैटर्न फॉर्म हो गया एक थॉट फॉर्म के माध्यम से। अगर मैंने वो प्रॉमिस फुलफिल नहीं किया है, वो पैटर्न धीरे धीरे मेरे पूरी बॉडी में अलग अलग तरीके के डिस्ट्रप्शंस क्रिएट करना शुरू करेगा, because उसको आउटलेट नहीं मिल रहा है, वो एनर्जी डिसिपेट नहीं हो रहा है। तो हर प्रॉमिस को जो आपने फुलफिल कर दिया है वो एनर्जी डिसिपेट हो जाता है, तो वो एनर्जी स्प्लिट हो जाती है, वो मेल्ट अवे हो जाता है, because promise completion में एनर्जी ट्रांसफ़र हो रहा है, आप उस एनर्जी को विस्फोट कर रहे हैं। बट अगर वो प्रॉमिस हमने नहीं रखा, यानी कि अगर आपने बोलचाल में भी किसी को हंसते हंसते बोल दिया हाँ मैं ज़रूर आऊँगा, और अगर आप वहाँ पर नहीं जा पाते तो कहीं ना कहीं पे ये लूज़ वर्ड्स भी हमारे शरीर के अंदर से एनर्जी ड्रेन करते रहता है। Now it's very important to understand कि अगर हर बात में हम एक प्रॉमिस क्रिएट कर रहे हैं तो हम कुछ ना बोले क्या, कुछ ना करे क्या, फिर क्या करना चाहिए करके, तो we need to understand some very simple points. तो जैसे आपने कहा मनसा वाचा कर्मणा, अलाइनमेंट कि हम क्या बोल रहे हैं, सोच रहे हैं, फील कर रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बट अगर वो अलाइनमेंट आने में टाइम लग रहा है, there are some very important steps that we should take ताकि हम ये Promises के बंधनों से में उलझे ना और रियली इसको स्मूथली अपने जी अपना जीवन जी सकें।